नरगिस ने सुनील दत्त से कहा, मैं खुश हूं कि मीना मर गई। सुनील दत्त ने चौंक कर नरगिस की ओर देखा। नरगिस से बोले, मतलब कहना क्या चाहती हो तुम? फिर नरगिस ने सुनील दत्त से जो कहा उसे सुनकर सुनील दत्त दंग रह गए। किसी की जिंदगी की पूरी कहानी को केवल एक वीडियो में समेट देना मुश्किल है। मुश्किल है, नामुमकिन नहीं। आज मैं आपके लिए bollywood की मशहूर actress nargis की जिंदगी की पूरी कहानी लेकर आया हूं। आखिर कैसे डॉक्टर बनने वाली नरगिस एक्ट्रेस बन गई? भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ नरगिस का क्या रिश्ता था? bollywood के शोमैन राज कपूर के साथ चाहते हुए भी नरगिस शादी क्यों नहीं कर पाई? राज कपूर से शादी टूटने के बाद क्या है नरगिस और सुनील दत्त की शादी की फिल्मी कहानी? नरगिस के पति सुनील दत्त ने ही कैसे नरगिस का चमचमाता bollywood कैरियर चौपट कर दिया? bollywood की ट्रेजेडी क्वीन मीना कुमारी की मौत पर नरगिस को खुशी क्यों हुई थी? bollywood के लेडी किलर देवानंद को नरगिस ने सरेआम जमकर क्यों डांटा था? और आखिर में क्या है नरगिस के मरने की दर्दनाक कहानी? इन तमाम सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ इस एक वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। एक जून सन उन्नीस सौ उनतीस को नरगिस का जन्म होता है वेस्ट बंगाल के कोलकाता में। नरगिस एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करती थी। उनकी अम्मी का नाम था जद्दनबाई हुसैन और उनके अब्बू का नाम था अब्दुल राशिद। बहुत कम लोगों को मालूम है कि नरगिस का असली नाम नरगिस था ही नहीं। असल में नरगिस के दो नाम थे। फातिमा राशिद नाम नरगिस को दिया था नरगिस की अम्मी जद्दनबाई हुसैन ने, और चूंकि नरगिस के अब्बू अब्दुल राशिद नरगिस की अम्मी जद्दनबाई हुसैन के साथ निकाह करने से पहले हिंदू हुआ करते थे, इसलिए उन्होंने अपनी बेटी नरगिस को एक हिंदू नाम दिया था, जो नाम था तेजेश्वरी मोहन। मशहूर फिल्म पत्रकार यासिर उस्मान बताते हैं कि ऐसा कहा जाता है कि नरगिस की अम्मी जद्दनबाई की अम्मी यानी नरगिस की नानी दलीपा बाई उस जमाने के मशहूर कांग्रेसी नेता पंडित मोतीलाल नेहरू को जानती थी। इसी वजह से नरगिस की नानी दलीपा बाई की बेटी यानी नरगिस की अम्मी जद्दनबाई पंडित मोतीलाल नेहरू के बेटे पंडित जवाहरलाल नेहरू को अपना राखी भाई मानती थी, उन्हें राखी बांधती थी। तो इस नाते पंडित जवाहरलाल नेहरू रिश्ते में नरगिस के मामा लगते थे। नरगिस के जन्म के कुछ समय बाद ही उनके पेरेंट्स कोलकाता से बॉम्बे शिफ्ट हो गए, जहां बॉम्बे में नरगिस की अम्मी जद्दनबाई ने अपनी खुद की फिल्म प्रोडक्शन कंपनी खोल ली, जिसका नाम उन्होंने रखा संगीत फिल्म्स।
छह साल की उम्र में नरगिस ने अपनी ज़िंदगी की पहली फिल्म में काम किया, जिस फिल्म का नाम था तलाश हक, जिस फिल्म की डायरेक्टर और प्रोड्यूसर दोनों उनकी अम्मी जद्दनबाई ही थी। और इस फिल्म में नरगिस की अम्मी जद्दनबाई ने उन्हें स्क्रीन नेम दिया बेबी नरगिस। कहा जाता है कि नरगिस की अम्मी जद्दनबाई ने इस फिल्म में नरगिस को कास्ट उन्हें लॉन्च करने के लिए किया था, मगर ऐसा नहीं था। साल 1967 में नरगिस ने एक इंटरव्यू दिया था। उस इंटरव्यू में नरगिस ने खुद बताया था कि असल में उस वक्त उनकी अम्मी जद्दनबाई की film production company Sangeet films एक बहुत बड़े फाइनेंशियल क्राइसिस में चल रही थी। इतना ज़्यादा कि उनकी अम्मी जद्दनबाई के पास अपनी कास्ट को फीस के तौर पर देने के लिए पैसे नहीं होते थे। इसी वजह से उनकी अम्मी जद्दनबाई ने एक छोटे से रोल के लिए अपनी बेटी फातिमा को ही कास्ट कर लिया, चूंकि फातिमा उनकी ही बेटी है तो उसे फीस नहीं देनी पड़ेगी, पैसे बच जाएंगे। और ये बात सही भी लगती है, क्योंकि अगर जद्दनबाई ने नरगिस को लॉन्च करने के लिए फिल्म तलाश हक में कास्ट किया होता तो फिर उसके बाद भी वो नरगिस को अपनी और फिल्मों में कास्ट करती, नरगिस को और फिल्मों में कास्ट करवाती, मगर नरगिस ने आने वाले सात आठ सालों तक किसी और फिल्म में काम नहीं किया, क्योंकि ना ही जद्दनबाई नरगिस को एक फिल्म एक्ट्रेस बनाना चाहती थी और ना ही नरगिस एक फिल्म एक्ट्रेस बनना चाहती थी। साल 1962 में दिए गए अपने एक इंटरव्यू में नरगिस ने खुद बताया था कि असल में बचपन से ही उनका सपना था कि वो डॉक्टर बने, डॉक्टर बनकर लोगों का इलाज करें। इसी वजह से तेरह साल की उम्र में Saint Queen Mary's High School से सीनियर कैम्ब्रिज की एग्जामिनेशन पास करने के बाद नरगिस ने एमबीबीएस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करनी शुरू कर दी, ताकि इस एग्जामिनेशन को क्लियर करके वो एमबीबीएस की पढ़ाई करें, एमबीबीएस की पढ़ाई करके डॉक्टर बन जाएं। मगर नरगिस की किस्मत में डॉक्टर बनना तो लिखा ही नहीं था, उनकी किस्मत में तो लिखा था कि वो एक एक्ट्रेस बने। दरअसल हुआ ये कि इसी दौरान एक दिन नरगिस की अम्मी जद्दनबाई के खास दोस्त और bollywood के मशहूर डायरेक्टर महबूब खान नरगिस के घर आए। बातों बातों में उन्होंने नरगिस के अम्मी अब्बू से अपनी ख्वाहिश साझा की कि वो नरगिस को अपनी आने वाली अगली फिल्म तकदीर में हीरोइन के तौर पे कास्ट करना चाहते हैं। पहले पहल नरगिस ने इस प्रपोजल का अपोज किया, मगर फिर नरगिस के अब्बू अम्मी ने उन्हें बहुत समझाया और अपने अब्बू और अम्मी के समझाने पर नरगिस केवल इस शर्त पर इस फिल्म में काम करने को राजी हुई कि वो केवल इसी फिल्म में काम करेंगी, आगे किसी और फिल्म में काम नहीं करेंगी, क्योंकि उन्हें एक्ट्रेस नहीं बनना, उन्हें डॉक्टर बनना है। चौदह साल की उम्र में नरगिस ने bollywood में एक हीरोइन के तौर पर फिल्म तकदीर से अपना डेब्यू किया और इसी फिल्म से नरगिस का स्क्रीन नेम बेबी नरगिस से बदलकर केवल नरगिस हो गया।
ये फिल्म सुपरहिट हो गई, सुपर डुपर से भी ऊपर हिट हो गई और इस फिल्म में नरगिस की परफॉर्मेंस को भी बहुत पसंद किया गया। फिल्म फेयर मैगजीन ने इस फिल्म के रिलीज होने के बाद नरगिस पर एक पूरा आर्टिकल लिखा जिसका टाइटल दिया नरगिस एन एक्सीलेंट डेब्यू। इसके बाद न जाने क्या हुआ कि नरगिस ने एमबीबीएस की प्रिपरेशन को छोड़ा, डॉक्टर बनने का अपना बचपन का सपना उसे त्याग दिया और bollywood की एक सुपरस्टार एक्ट्रेस बनने की राह पर आगे बढ़ गई। इसके बाद नरगिस ने महबूब खान की ही हुमायूं फिल्म में मशहूर एक्टर अशोक कुमार के अपोजिट काम किया। उसके बाद रोमियो जूलियट, प्यार की बातें, बाबुल, जोगन, पापी जैसी फिल्मों में नरगिस एक के बाद एक लगातार काम करने लगी और केवल नरगिस के होने की वजह से यह सारी फिल्में सुपर हिट भी होने लगी। साल 1948 आ चुका था। अब नरगिस bollywood में हिट की गारंटी बन चुकी थी और नरगिस का कद bollywood में अपनी अम्मी जद्दन बाई के कद से भी बड़ा हो चुका था। साल 1948 में नरगिस की ज़िंदगी में एंट्री हुई उस शख्स की जिस शख्स की आमद नरगिस की ज़िंदगी में एक बड़ा बदलाव लेकर आने वाली थी। साल 1948 में नरगिस को एक फिल्म का ऑफर मिला जिस फिल्म का नाम था अंदाज। नरगिस को मालूम चला कि फिल्म अंदाज में उनके अपोजिट एक नहीं बल्कि दो दो हीरो हैं। एक थे दिलीप कुमार, दूसरे थे राज कपूर। दिलीप कुमार को नरगिस अच्छी तरह से जानती थी, उनके साथ वो पहले भी काम कर चुकी थी, मगर राज कपूर, राज कपूर के साथ ना ही नरगिस ने पहले कभी काम किया था, ना ही नरगिस कभी उनसे मिली थी। आज तक नरगिस ने राज कपूर की शक्ल तक नहीं देखी थी। नरगिस ने सोचा कोई बात नहीं, फिल्म के सेट पर उनसे मुलाकात हो ही जाएगी। जिस दिन सुबह फिल्म अंदाज की शूटिंग का शेड्यूल तय था, उसके पिछले दिन शाम को जद्दन बाई किसी काम से बाहर गई हुई थी और नरगिस उनके आने पर उनको खिलाने के लिए उनके मनपसंद बेसन के पकौड़े बना रही थी। अचानक घर का दरवाज़ा खटका। नरगिस ने सोचा जद्दन बाई आ गई। नरगिस ने जल्दी से जाकर दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खोला तो चौंक गई। 1965 में दिए गए अपने एक इंटरव्यू में नरगिस ने खुद बताया था कि मैंने जैसे ही दरवाज़ा खोला, मैंने देखा सामने एक नीली आंखों वाला मोटा लड़का खड़ा था और मुझे लगातार घूरे जा रहा था। नरगिस ने उस नीली आंखों वाले मोटे लड़के से पूछा, कौन हो तुम? इसका जवाब देने के बजाय उसने नरगिस से पूछा, जी जद्दन बाई जी हैं? नरगिस ने कहा, नहीं, वो तो अभी नहीं है, बाहर गई हैं। बस इतना सुनना था कि वो मोटा लड़का तुरंत वहां से जाने लगा। नरगिस ने उसे रोकना भी चाहा कि उसे रोक कर पूछे कि वो कौन है, जद्दन बाई से उसे क्या काम है, मगर फिर नरगिस ने नहीं रोका, दरवाज़ा बंद कर लिया। अगले दिन सुबह सुबह जब नरगिस अंदाज के सेट पर पहुंची तो वहां एक दृश्य देखकर हैरान रह गई। उन्होंने देखा दिलीप कुमार उनकी ओर चले आ रहे हैं और दिलीप कुमार के बगल में ही दिलीप कुमार के कंधे पर हाथ रखा हुआ, उनके साथ मस्ती से बातें करता हुआ वो नीली आंखों वाला मोटा लड़का भी उनकी ओर चला आ रहा है। नरगिस हैरान रह गई।
नरगिस ने उस मोटे लड़के और दिलीप कुमार के करीब आने पर उस मोटे लड़के से पूछा कि आखिर तुम हो कौन और यहां कैसे आ गए? तब नरगिस को मालूम चला कि वो नीली आंखों वाला मोटा लड़का और कोई नहीं, राज कपूर थे। खैर, अंदाज फिल्म की शूटिंग पूरी हुई, अंदाज फिल्म रिलीज हुई और सुपर डुपर से भी ऊपर हिट हुई। अंदाज फिल्म के रिलीज होने के कुछ दिन बाद राज कपूर अपनी पहली directional venture film, directional debut film Aag की स्क्रिप्ट लेकर नरगिस के पास पहुंचे और उन्हें हीरोइन का रोल ऑफर किया। नरगिस ने वो रोल एक्सेप्ट कर लिया। कहा जाता है कि आग फिल्म की शूटिंग के दौरान ही नरगिस और राज कपूर के बीच मोहब्बत की आग जलने लगी थी। नरगिस और राज कपूर की नज़दीकियां बढ़ने लगी, इन दोनों की करीबियां बढ़ने लगी। नरगिस और राज कपूर के बीच प्यार के फूल खिलने लगे, जिसकी खुशबू ना ही नरगिस की अम्मी जद्दन बाई को भा रही थी, ना ही राज कपूर के पिता पृथ्वीराज कपूर को पसंद आ रही थी। चूंकि राज कपूर पहले से शादीशुदा थे, उनकी शादी हो चुकी थी। ऐसा कहा जाता है कि नरगिस की अम्मी जद्दन बाई इस रिश्ते के खिलाफ इसलिए भी थी क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि नरगिस का रिश्ता कभी भी किसी के भी साथ जुड़े, यानी कि वो नहीं चाहती थी कि नरगिस की शादी किसी के भी साथ हो, ताकि नरगिस हमेशा उनके ही साथ रहें, हमेशा वो नरगिस को बैंक पासबुक की तरह यूज़ करती रहें। ऐसा कहा जाता है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक। बहरहाल नरगिस राज कपूर के साथ अपना ये रिश्ता तोड़ दें, इसके लिए नरगिस की अम्मी जद्दन बाई नरगिस पर बहुत दबाव बनाने लगी, मगर नरगिस नहीं मानी। इस बीच नरगिस के अब्बू अब्दुल राशिद इस दुनिया से रुखसत हो गए, उनका निधन हो गया। इस बीच आग फिल्म रिलीज हुई और बुरी तरह से पिटी, बहुत बुरी तरह से पिटी, इतनी कि शायद राज कपूर और नरगिस नहीं देखी, बाकी किसी ने देखी ही नहीं। राज कपूर ने इस फिल्म से हार नहीं मानी, तुरंत अपनी अगली फिल्म बरसात पर काम करना शुरू कर दिया। बरसात फिल्म की शूटिंग के दौरान नरगिस और राज कपूर के बीच जब कभी किसी रोमांटिक सीन को फिल्माना होता था, तब नरगिस की अम्मी जद्दन बाई कुछ उसी तरह की मुश्किलें खड़ी किया करती थीं जैसी मुश्किलें जब देवानंद और सुरैया के बीच किसी रोमांटिक सीन को फिल्माना होता था, तब सुरैया की नानी बादशाह बेगम खड़ी किया करती थी। जैसे राज कपूर ने एक इंटरव्यू के दौरान एक किस्सा सुनाया था कि बरसात फिल्म का एक रोमांटिक सीन वो कश्मीर में शूट करना चाहते थे, मगर जद्दन बाई को इस पर घोर आपत्ति हो गई। दरअसल जद्दन बाई को ऐसा डाउट होने लगा कि कहीं कश्मीर की मनोरम वादियों में नरगिस और राज कपूर के बीच कुछ ऐसा वैसा ना हो जाए, इसलिए कहा जाता है कि उन्होंने नरगिस को धमकी दी कि अगर इस सीन की शूटिंग कश्मीर में हुई तो वो कुछ भी खाना पीना छोड़ देंगी। फिर नरगिस ने राज कपूर को समझाया और मजबूरी में राज कपूर ने महाबलेश्वर को ही कश्मीर बनाकर वहां पर ये सीन शूट किया।
हालांकि नरगिस की अम्मी जद्दनबाई अधिक समय तक इस तरह की मुश्किलें खड़ी नहीं कर पाईं, चूंकि बरसात फिल्म की शूटिंग के दौरान ही वो भी इस दुनिया से रुखसत हो गईं। अब इस दुनिया में नरगिस का कोई अपना नहीं बचा था। नरगिस की अपनी अम्मी इस दुनिया से रुखसत हो चुकी थी, नरगिस के अपने अब्बू इस दुनिया से रुखसत हो चुके थे। कहने को नरगिस के दो भाई थे, वो भी सौतेले थे, जिनके साथ नरगिस के रिश्ते कुछ खास अच्छे नहीं थे। तो अब अपने के नाम पर नरगिस की जिंदगी में केवल और केवल राज कपूर ही थे। बरसात फिल्म की शूटिंग कंप्लीट होते होते नरगिस राज कपूर से टूट कर प्यार करने लगी थी। बरसात फिल्म रिलीज हुई, सुपरहिट हुई। बरसात के बाद नरगिस और राज कपूर ने आवारा, श्री 420, चोरी चोरी, जागते रहो, आह समेत 16 फिल्मों में साथ काम किया और ये सारी फिल्में सुपरहिट हुई। एक वक्त तो ऐसा आ गया जब नरगिस किसी और हीरो के साथ काम करती ही नहीं थी, किसी और की फिल्म में काम करती नहीं थी, केवल राज कपूर के साथ राज कपूर की फिल्मों में ही काम करती थी। चूंकि किसी और से प्यार करना, किसी और के साथ रोमांस करना, चाहे वो कैमरे पर ही क्यों ना हो, नरगिस को बर्दाश्त नहीं था। इस दौरान समय बीतने के साथ ही नरगिस के दिल में राज कपूर के लिए जो मोहब्बत की आग थी, वो आग भी बढ़ती जा रही थी। नरगिस राज कपूर से इस कदर पागलों की तरह प्यार करने लगी थी कि वो राज कपूर से शादी करना चाहती थी, बावजूद इसके कि राज कपूर पहले से शादीशुदा थे। मशहूर फिल्म पत्रकार मधु जैन बताती हैं कि नरगिस ने अपना तन, मन और धन ये तीनों राज कपूर पर समर्पित कर दिया था, राज कपूर पर पूरी तरह से न्योछावर कर दिया था। लेकिन राज कपूर इतना सब कुछ करने के बाद भी नरगिस से शादी के लिए नहीं तैयार थे। वो नरगिस के लिए अपनी पत्नी को छोड़ने के लिए नहीं तैयार थे। हालांकि नरगिस को भरोसा था, भरोसा था अपने प्यार पर। नरगिस को उम्मीद थी कि एक दिन वो अपनी मोहब्बत से राज कपूर को इस कदर मजबूर कर देंगी कि राज कपूर खुद अपनी पत्नी को तलाक देंगे और उनसे शादी करेंगे। हालांकि इस भरोसे और उम्मीद में उन्होंने इस रिश्ते में अपने 9 साल गुजार दिए थे। साल 1948 में इस रिश्ते की शुरुआत हुई थी, साल 1957 आ गया था, मगर ये रिश्ता आज तलक शादी के अंजाम तक नहीं पहुंच पाया था, क्योंकि राज कपूर इस रिश्ते को शादी के अंजाम तक लेकर नहीं गए थे, वरना नरगिस तो कब से इसी इंतजार में बैठी हुई थी। पर 9 साल गुजरने के बाद भी अब तलक नरगिस का भरोसा जस का तस कायम था, नरगिस की उम्मीद जस की तस कायम थी। मगर मशहूर न्यूज़पेपर अमर उजाला के मुताबिक नरगिस का ये भरोसा तब टूटा, नरगिस की ये उम्मीद तब टूटी जब नरगिस के साथ एक घटना घटी, या यूं कहूं कि दुर्घटना घटी, जिसकी उन्होंने कभी कल्पना भी नहीं की थी। हुआ ये कि एक दिन राज कपूर ने नरगिस से कहा कि वो उनके साथ अकेले में वक्त बिताना चाहते हैं, इसीलिए उनके साथ घूमने के लिए पहाड़ों में चलना चाहते हैं, छुट्टियां बिताना चाहते हैं। नरगिस खुश हो गई, उन्हें भी इस बहाने राज कपूर के साथ वक्त बिताने का मौका मिल जाएगा, अकेले टाइम स्पेंड करने का मौका मिल जाएगा।
नरगिस को राज कपूर ने जिस दिन जिस वक्त सारा सामान पैक कर तैयार होकर उनका वेट करने को कहा था, नरगिस उस दिन उस तय वक्त पर सारा सामान पैक कर तैयार होकर राज कपूर का वेट कर रही थी। मगर बड़ी देर हो गई, राज कपूर नहीं आए। जब बहुत देर हो गई तब नरगिस राज कपूर की खोज खबर लेने के लिए खुद उनके घर पहुंची। देखा तो उनके घर में पार्टी चल रही थी। राज कपूर के घर पर नरगिस चूंकि अक्सर आती जाती थी, इसलिए बेरोक टोक नरगिस सीढ़ी से चढ़ते हुए सीधा उनके कमरे तक पहुंच गई। कमरे तक पहुंची तो देखा कि कमरे का दरवाजा बाहर से बंद नहीं है, वो अंदर से भी नहीं बंद था, केवल उड़का हुआ था। नरगिस बिना किसी खटके के तुरंत दरवाजा खोलकर अंदर घुस गई। जैसे ही नरगिस ने दरवाजा खोला तो उन्होंने एक ऐसा दृश्य देखा जिसकी उन्होंने कल्पना ही नहीं की थी। राज कपूर अपनी पत्नी के साथ बेड पर लेटे हुए थे, एकदम बढ़िया रोमांटिक पोज में, रोमांटिक मूड में, रोमांटिक मुस्कुराहट के साथ खुद अपने हाथों से अपने पत्नी के गले में हीरों का हार पहना रहे थे। नरगिस की आंखों में यह दृश्य देखते ही आग सी लग गई। नरगिस ने कुछ कहा नहीं, बिना कुछ कहे चुपचाप वहां से वापस लौट आई। अमर उजाला के मुताबिक इस दिन, इस घटना के बाद नरगिस को पहली बार ये रियलाइज हुआ कि राज कपूर और उनका रिश्ता कभी भी शादी के अंजाम तक नहीं पहुंच सकता, क्योंकि राज कपूर कभी इस रिश्ते को शादी के अंजाम तक लेकर जाएंगे नहीं। राज कपूर कभी भी नरगिस से शादी ना करना चाहते थे, ना करना चाहते हैं और ना ही करेंगे। इसलिए नरगिस ने तय कर लिया कि वो राज कपूर के साथ अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ लेंगी। नरगिस ने राज कपूर की फिल्मों में उनके साथ काम करना बंद कर दिया, राज कपूर से मिलना जुलना बंद कर दिया, राज कपूर से बातचीत तक करना बंद कर दिया, टोटल कनेक्शन कट कर लिया। नरगिस के लिए यह बहुत मुश्किल समय था। 1972 में दिए गए अपने एक इंटरव्यू में नरगिस बताती हैं कि राज कपूर के उनकी ज़िंदगी से चले जाने के बाद उनकी ज़िंदगी में बहुत अकेलापन हो गया था। वो अपनी ज़िंदगी में बहुत अकेली हो गई थी। ये अकेलेपन का दर्द कभी-कभी इतना ज़्यादा बढ़ जाता था कि नरगिस खुद को मारने के लिए भी तैयार हो जाती थी, वो सुसाइड करने के लिए तैयार हो जाती थी। हालांकि फिर किसी तरह से अपने को संभाल लिया करती थी। साल उन्नीस सौ सत्तावन में ही नरगिस के फेवरेट डायरेक्टर, जिन्होंने bollywood में उनका डेब्यू करवाया, महबूब खान, नरगिस के पास एक फिल्म का ऑफर लेकर आए, जिस फिल्म का नाम था मदर इंडिया। इस फिल्म में वो नरगिस को एक माँ का रोल देना चाहते थे। नरगिस ने इस माँ के रोल को एक्सेप्ट कर लिया। पहली बार अपने bollywood करियर में वो माँ का किरदार निभाने वाली थी। फिल्म मदर इंडिया के सेट पर उनकी मुलाकात हुई फिल्म में उनके बेटे बिरजू का किरदार निभा रहे सुनील दत्त से। वैसे सुनील दत्त के साथ ये उनकी पहली मुलाकात नहीं थी। कुछ साल पहले जब एक्टर बनने से पहले सुनील दत्त एक रेडियो चैनल में रेडियो जॉकी के तौर पे काम करते थे, तब उस रेडियो चैनल ने सुनील दत्त को नरगिस का इंटरव्यू लेने के लिए नरगिस के पास भेजा था। मगर चूंकि सुनील दत्त नरगिस के डाई हार्टेड फैन हुआ करते थे, एकदम पक्के वाले फैन हुआ करते थे, इसलिए नरगिस को देखते ही सुनील दत्त की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई और बिना एक भी सवाल पूछे वो चुपचाप वहां से वापस लौट आए।
इस बार जब उनकी मुलाकात फिल्म मदर इंडिया के सेट पर एक को एक्टर के तौर पर नरगिस से हुई, तब भी डायरेक्टर महबूब खान बताते हैं कि सुनील दत्त का वही हाल था। नरगिस को देखते ही सुनील दत्त की सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती थी, अपने डायलॉग्स तक भूल जाया करते थे, सहज होकर नरगिस के साथ एक्टिंग नहीं कर पाते थे। हालांकि महबूब खान बताते हैं कि नरगिस हमेशा कोशिश किया करती थी कि सुनील दत्त उनके साथ सहज हो सकें, उनके साथ सहज होकर एक्टिंग कर सकें। Darling ji, the true love story of Sunil Dutt and Nargis, इस मशहूर किताब के लेखक किशोर देसाई हैं और किशोर देसाई बताते हैं कि नरगिस की सुनील दत्त को अपने साथ सहज करने की इन कोशिशों का सुनील दत्त पर यह प्रभाव पड़ा कि सुनील दत्त को नरगिस से बहुत लगाव सा हो गया। फिल्म मदर इंडिया की शूटिंग अब तक 30% कंप्लीट हो चुकी थी। गुजरात के बिलीमोर गांव में फिल्म का सेट लगा था। सीन था कि एक भूसे की झोपड़ी थी जिसमें आग लगनी थी और नरगिस को उस आग से बचने के लिए झोपड़ी से बाहर भागना था। जब कैमरा हर मोमेंट को रिकॉर्ड कर रहा था, सीन शूट हो रहा था, तभी अचानक नरगिस उस झोपड़ी से इससे पहले कि बाहर निकलती, उस भूसे के ऊपरी भाग का एक हिस्सा टूटकर भूसे की झोपड़ी के गेट पर गिर गया और नरगिस उस जलती हुई झोपड़ी में बंद हो गई, कैप्चर हो गई। नरगिस अंदर से बचाओ बचाओ चिल्ला रही थी, मगर बाहर से किसी की हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि वो झोपड़ी के अंदर फांद कर जाए और नरगिस को बचा कर बाहर आए, क्योंकि इसमें अपनी जान का भी बहुत रिस्क था, खुद के जलने का रिस्क था। ऐसे में सुनील दत्त ने आओ ना देखा ताओ सीधा जलती हुई झोपड़ी के अंदर घुस गई और नरगिस को सकुशल गोद में उठाकर बाहर निकल आई। सुनील दत्त की ये हिम्मत और उनका साहस देखकर पूरी यूनिट दंग थी, खुद नरगिस भी हैरान थी। हालांकि नरगिस को बचाने के चक्कर में सुनील दत्त ने अपने आप को बुरी तरह से झुलसा लिया था, इतनी बुरी तरह से कि वो वहीं पर बेहोश होकर गिर पड़ी। सुनील दत्त को हॉस्पिटलाइज करना पड़ा, हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ा और उनकी तीमारदारी की जिम्मेदारी संभाली खुद नरगिस ने। Darling ji, the true love story of Sunil Dutt and Nargis के लेखक किशोर देसाई बताते हैं कि आमतौर पर लोगों में ऐसी धारणा है कि नरगिस को सुनील दत्त ने आग से बचाया और बस अचानक तुरंत नरगिस को सुनील दत्त से प्यार हो गया, जबकि ऐसा नहीं था। हाँ, सुनील दत्त ने नरगिस को आग से बचाया, इसका नरगिस पर प्रभाव बहुत पड़ा था। लंबे समय के बाद उन्हें अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा मिला था जिसने उनके लिए कुछ किया था, नहीं तो वही हमेशा सबके लिए करती थी। लंबे समय के बाद उन्हें अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा मिला था जिसने अपने से ज़्यादा उनकी परवाह की थी, नहीं तो वही सबकी परवाह करती थी। लंबे समय के बाद उन्हें अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा मिला था जिसने उनके लिए कुछ सेक्रीफाइस किया था, तो प्रभाव पड़ा, मगर इतना नहीं कि उन्हें सुनील दत्त से प्यार ही हो जाए। सुनील दत्त से नरगिस को प्यार तब हुआ जब उन्होंने सुनील दत्त की तीमारदारी के दौरान उनके साथ महीनों वक्त बिताया।
इस दौरान नरगिस ने सुनील दत्त के सामने अपनी ज़िंदगी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोल के रख दिया। उन्हें अपने पास्ट के बारे में सब कुछ बताया। ये भी बताया कि किस तरीके से वो राज कपूर के साथ नौ सालों तक वन साइडेड रिलेशनशिप में रही। वो राज कपूर से शादी के लिए किस कदर पागल थी, फिर किस तरीके से उन्होंने राज कपूर और उनकी वाइफ को एक साथ बेड पर उस तरह से लेटे हुए देखा, उनका भरोसा टूट गया, उम्मीद टूट गई। इसके बाद राज कपूर के साथ उन्होंने अपना रिश्ता तोड़ लिया। राज कपूर के उनकी ज़िंदगी से चले जाने के बाद किस तरह से वो डिप्रेस्ड हो गई, अकेली पड़ गई और किस तरह से फिर उन्हें सुसाइड के ख्याल आने लगे और किस तरह से वो आज भी वही अकेलापन महसूस करती हैं, आज भी उन्हें कई बार सुसाइड के ख्याल आते हैं। किश्वर देसाई बताते हैं कि जैसे ही सुनील दत्त ने ये सुना कि नरगिस को आज भी अकेलापन महसूस होता है और आज भी उन्हें सुसाइड के ख्याल आते हैं, तैसे ही उन्होंने अपने हाथ से नरगिस का हाथ पकड़ा और नरगिस का हाथ पकड़कर उनसे बोले, मगर मैं चाहता हूं कि तुम जियो। कई सालों के बाद नरगिस ने किश्वर देसाई को बताया था कि जैसे ही ये शब्द कि मैं चाहता हूं कि तुम जियो नरगिस के कान में पहुंचे, नरगिस को ऐसा मालूम होने लगा कि जैसे जो कुछ उनकी ज़िंदगी में बिगड़ा हुआ था वो बनने लगा है, जो कुछ उनकी ज़िंदगी में टूटा हुआ था वो जुड़ने लगा है। उनकी ज़िंदगी में जितने भी अकेलेपन के बादल मंडरा रहे थे वो सब छटने लगे हैं। सुनील दत्त के रूप में उन्हें कोई एक ऐसा मिल गया है जिसने उनकी ज़िंदगी का अकेलापन दूर कर दिया है। नरगिस ने किशोर देसाई को बताया था कि इस घटना के बाद जब वो सुनील दत्त के साथ होती तो उन्हें ऐसा महसूस होता था कि सुनील दत्त के कंधे पर वो जब चाहें तब, जैसा चाहें वैसा, जितना चाहें उतना रो सकती हैं, सुनील दत्त उन्हें संभाल लेंगे। किशोर देसाई बताते हैं कि इस तरह से सुनील दत्त के साथ वक्त बिताने के दौरान धीरे धीरे नरगिस को सुनील दत्त से प्यार हो गया। सुनील दत्त के व्यक्तित्व से, उनकी सोच से प्यार हो गया। और यही हाल सुनील दत्त का भी था। नरगिस के साथ वक्त बिताने के दौरान सुनील दत्त को नरगिस से प्यार हो गया। बस नरगिस और सुनील दत्त के प्यार में फ़र्क इतना था कि नरगिस प्यार के इस रिश्ते को शादी के अंजाम तक पहुंचाना चाहती थी, वो सुनील दत्त से शादी करना चाहती थी, मगर सुनील दत्त नरगिस से शादी करने में ज़रा हिचक रहे थे। उनके दिमाग में एक सवाल था, वो सवाल ये था कि नरगिस से शादी करना उनके लिए तो ठीक होगा, मगर क्या उनके परिवार के लिए ठीक होगा? सुनील दत्त अपने परिवार से बहुत प्यार करते थे, वो नहीं चाहते थे कि उनकी शादी किसी भी तरीके से उनके परिवार के लिए कोई मुश्किल खड़ी कर दे, इसलिए वो नरगिस से शादी करने में ज़रा हिचक रही थे। इस दौरान जब सुनील दत्त पूरी तरह से ठीक हो गए तो मदर इंडिया की शूटिंग फिर से शुरू हो गई। शूटिंग के दौरान एक दिन नरगिस सेट पर पहुंची तो देखा कि सुनील दत्त सेट पर दूर एक कोने में सबसे अलग थलग चुपचाप उदास से बैठे हुए हैं। नरगिस उन दिनों सुनील दत्त को बिरजू बुलाया करती थी। नरगिस सुनील दत्त के पास पहुंची और मुस्कुराते हुए उनसे बोली, बिरजू क्या हुआ, उदास क्यों हो? सुनील दत्त ने नरगिस को बताया कि दरअसल उनकी बहन को एक गंभीर बीमारी हो गई है।
और सुनील दत्त एक स्ट्रगलिंग एक्टर हैं, उनके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं। इस शहर में ना उन्हें कोई जानता है ना वो किसी को जानते हैं। समझ नहीं आ रहा अपनी बहन का इलाज कैसे करवाएं, कहाँ करवाएं, क्या करें, कुछ समझ नहीं आ रहा। नरगिस ने कुछ भी नहीं कहा, इस बात पर कोई जवाब नहीं दिया। शाम को जब सुनील दत्त अपने घर पहुंचे तो सुनील दत्त की बहन ने सुनील दत्त को बताया कि आपके आने के कुछ समय पहले नरगिस आई थी। नरगिस अपने साथ अपने फैमिली डॉक्टर को भी लाई थी। उनके फैमिली डॉक्टर ने वहीं पर सुनील दत्त की बहन का चेकअप किया और फिर नरगिस ने एक हफ्ते बाद उन सुनील दत्त की बहन की सर्जरी भी फिक्स करवा दी है। सुनील दत्त हैरान रह गए, नरगिस ने इतना सब कुछ किया। उसके बाद एक हफ्ते बाद जब सुनील दत्त की बहन की सर्जरी हुई, तब उसके बाद सर्जरी के बाद सुनील दत्त की बहन के ठीक होने तक नरगिस ने सुनील दत्त की बहन की बहुत केयरिंग क्योरिंग की, उनका बहुत ख्याल रखा, उनकी बहुत अच्छी तीमारदारी की। इस घटना के बाद सुनील दत्त का दिमाग पूरी तरह से क्लियर हो गया, धुंध बिल्कुल साफ हो गई, सवाल का जवाब मिल गया। नरगिस से शादी करना उनके लिए भी अच्छा है और उनके परिवार के लिए भी अच्छा है। अब सुनील दत्त ने जरा भी देर नहीं की, सीधे नरगिस के घर पहुंचे, नरगिस को शादी के लिए प्रपोज कर दिया। नरगिस खुशी खुशी राजी भी हो गई। आखिरकार 11 मार्च सन 1958 को नरगिस और सुनील दत्त ने मुंबई के एक आर्य समाज मंदिर में आर्य समाज की रीति रिवाजों के मुताबिक शादी कर ली। शादी के बाद नरगिस की जिंदगी पूरी तरह से बदल गई। सुनील दत्त जरा रूढ़िवादी विचारों के थे, उन्हें यह पसंद नहीं था कि शादी के बाद उनकी बीवी फिल्मों में काम करे, इसलिए शादी के बाद नरगिस ने सुनील दत्त के कहने पर अपना चमचमाता bollywood कैरियर खुशी-खुशी छोड़ दिया और पूरी तरह से हाउसवाइफ बन गई। शादी के बाद नरगिस और सुनील दत्त का एक बेटा हुआ जिसका नाम नरगिस ने रखा संजय दत्त। उसके बाद दो बेटियां हुई जिनमें से एक का नाम नरगिस ने रखा नम्रता दत्त, दूसरी का नाम नरगिस ने रखा प्रिया दत्त। नरगिस ने इंडस्ट्री को अलविदा कह दिया था, मगर इंडस्ट्री के कुछ लोग थे जिन्होंने नरगिस को अलविदा नहीं कहा था। इंडस्ट्री में नरगिस के कुछ खास दोस्त, और जिनमें सबसे खास दोस्त थी मीना कुमारी, bollywood की ट्रेजेडी क्वीन। हालांकि मीना कुमारी और नरगिस का रिश्ता दोस्ती से बढ़कर था। मीना कुमारी नरगिस को अपनी बड़ी बहन मानती थी, इसीलिए वो नरगिस को बाजी कहा करती थी। इसीलिए तो नरगिस मीना कुमारी से बहुत प्यार करती थी। हालांकि नरगिस मीना कुमारी की तरफ से बहुत फिक्रमंद भी रहती थी, बहुत परेशान रहती थी, बहुत चिंतित रहती थी, क्योंकि मीना कुमारी के पति कमाल अमरोही और कमाल अमरोही के सेक्रेटरी बाकर मीना कुमारी को बहुत टॉर्चर किया करती थी। तभी तो एक बार नरगिस कमाल अमरोही के सेक्रेटरी बाकर को पीटने पहुंच गई थी। उन्होंने बाकर का कॉलर पकड़ लिया था, बाकर को मारने ही वाली थी, मगर मीना कुमारी ने मना कर दिया, इसलिए उन्होंने बाकर को मारा नहीं, छोड़ दिया।
जब कमाल अमरोही के सेक्रेटरी बाकर ने मीना कुमारी को एक थप्पड़ मार दिया था, तब मीना कुमारी ने खुद नरगिस के गले लगकर रोते रोते उन्हें ये बात बताई थी कि बाकर ने उन्हें एक थप्पड़ मार दिया है। इसीलिए मीना कुमारी के लिए नरगिस हमेशा बहुत फिक्रमंद रहती थी और इसीलिए जब 31 मार्च सन 1972 को उन्हें ये खबर मिली कि मीना कुमारी इस दुनिया से रुखसत हो गई, तो उन्हें बहुत गहरा सदमा पहुंचा। झटके के मारे बैठ गई। झटके के मारे कुछ देर तक उनके मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकला, एक बोल नहीं निकला। बगल में ही दुखी से सुनील दत्त भी बैठे हुए थे। अचानक नरगिस ने सुनील दत्त से कहा, मैं खुश हूं कि मीना मर गई। सुनील दत्त ने चौंक कर नरगिस की ओर देखा। नरगिस से बोले, मतलब कहना क्या चाहती हो तुम? फिर नरगिस ने सुनील दत्त से जो कहा उसे सुनकर सुनील दत्त दंग रह गए। नरगिस ने सुनील दत्त से कहा, मीना जैसी पाक रूह के लिए ये नापाक दुनिया बनी ही नहीं थी, उसके लिए जन्नत ही ठीक थी, वो जन्नत ही चली गई। अगले दिन यानी कि 1 अप्रैल के दिन नरगिस ने देश भर की बड़ी-बड़ी फिल्म मैगजीन्स और अखबारों में मीना कुमारी के नाम एक ओपन लेटर लिखा, जिसका टाइटल उन्होंने दिया मीना मौत मुबारक हो। मीना मौत मुबारक हो नाम के इस ओपन लेटर में नरगिस ने लिखा कि मीना, मैं बहुत खुश हूँ कि तुम इस दुनिया को छोड़कर चली गई। तुम्हारी जैसी पाक रूह के लिए, पवित्र रूह के लिए ये नापाक और अपवित्र दुनिया बनी ही नहीं थी। अब कभी भी इस जालिम दुनिया में लौट कर मत आना, ये तुम्हारे लिए नहीं बनी है। वैसे बहुत कम लोगों को मालूम है कि नरगिस का पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के साथ भी बहुत अच्छा कनेक्शन था। इतना अच्छा कनेक्शन था कि एक बार उन्होंने इंदिरा गांधी के साथ अपने इस कनेक्शन के चलते ही bollywood के लेडी किलर देवानंद को सरेआम पार्टी में डांट लगा दी थी। दरअसल ये बात तब की है जब इंदिरा गांधी ने देश भर में इमरजेंसी लागू कर दी थी। नरगिस इंदिरा गांधी के समर्थन में थी, इसीलिए उन्होंने इमरजेंसी का समर्थन किया था। देवानंद चूंकि इमरजेंसी के खिलाफ थे, इसलिए वो इंदिरा गांधी का विरोध कर रहे थे। एक पार्टी में देवानंद और नरगिस की मुलाकात हुई। देवानंद ने अपनी ऑटोबायोग्राफी रोमांसिंग विद लाइफ में लिखा है कि उस पार्टी में नरगिस ने देवानंद को ये समझाने की कोशिश की कि देवानंद इंदिरा गांधी सरकार का विरोध मत करें, सरकार से पंगा मत ले। जब देवानंद नहीं माने तब नरगिस ने उनके साथ बहस करनी शुरू कर दी। नरगिस ने उन्हें डांटना शुरू कर दिया। डांटने के दौरान ही उन्होंने देवानंद को अकड़ू भी कहा। हालांकि देवानंद नरगिस के विचारों से सहमत नहीं थे, इसलिए उन्होंने नरगिस की बात नहीं ही मानी। इंदिरा गांधी से इतने अच्छे कनेक्शन के चलते ही साल 1980 में इंदिरा गांधी सरकार ने कांग्रेस पार्टी की तरफ से नरगिस को राज्यसभा के लिए नामित किया। नरगिस bollywood की वो पहली कलाकार थीं जिन्हें राज्यसभा के लिए नामित किया गया था।
साल 1980 में राज्यसभा का एक सेशन चल रहा था कि अचानक सेशन के दौरान नरगिस की तबीयत बिगड़ने लगी। वैसे नरगिस की तबीयत पिछले कुछ दिनों से ही खराब चल रही थी, उनका वजन भी घट रहा था, मगर नरगिस को लग रहा था कि ये सामान्य से कमजोरी होगी। मगर 2 अगस्त के दिन कुछ ज़्यादा ही तबीयत खराब होने लगी। नरगिस राज्यसभा से सीधे घर आई। घर आकर उन्होंने सुनील दत्त को फ़ोन लगाया। सुनील दत्त आए। उसके बाद नरगिस सुनील दत्त के साथ डॉक्टर के पास गई। डॉक्टर ने उन्हें ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल जाने की सलाह दी। ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में डॉक्टर ओड़वाविया ने नरगिस का चेकअप किया और फिर उन्होंने नरगिस और सुनील दत्त को जो बात बताई उसे सुनकर नरगिस और सुनील दत्त दोनों ही दंग रह गए। डॉक्टर उड़वाविया ने बताया कि नरगिस के पेनक्रियाज में ट्यूमर है, नरगिस को पेनक्रियाटिक कैंसर है। डॉक्टर उड़वाविया ने सुनील दत्त से कहा कि वो नरगिस को लेकर न्यूयॉर्क के, अगर मुझे याद है तो Sloan Kettering Memorial Cancer Treatment Centre, यही नाम था, वहाँ ले जाएं और वहाँ नरगिस का इलाज करवाएं। सुनील दत्त नरगिस को लेकर न्यूयॉर्क के इसी Sloan Kettering Memorial Cancer Treatment Centre पहुंचे, जहां पर एक साल तक नरगिस का इलाज चला। मगर नरगिस को केवल 3 ही महीने याद थे, क्योंकि इन 12 महीनों में से 9 महीना नरगिस कोमा में रही। आप सोच सकते हैं, कल्पना करिए, 9 महीना नरगिस कोमा में रही। इस दौरान नरगिस की 6 से 7 बार सर्जरी हुई, लगातार कीमोथेरेपी हुई। आखिरकार एक साल बाद डॉक्टर्स ने सुनील दत्त से कहा कि अब वो नरगिस को वापस इंडिया ले जा सकते हैं। जब सुनील दत्त नरगिस को लेकर हॉस्पिटल के रूम से बाहर आ रहे थे, तब उन्होंने हॉस्पिटल के पूरे स्टाफ से पहले ही बात करके वहां के सारे शीशे हटवा दिए थे, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि नरगिस अपने आप को शीशे में देखें। मगर एक कर्मचारी की गलती से हॉस्पिटल में एक जगह शीशा लगा रह गया था और नरगिस ने उस शीशे में अपने आप को देख लिया। ऐसा सदमा लगा नरगिस को, ऐसा सदमा लगा कि वहीं पर बैठकर रोने लगी। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर शीशे में उन्होंने ऐसा क्या देख लिया, ऐसा सदमा क्यों लग गया कि बैठकर रोने लगी। नरगिस ने देखा कि वो जो कभी लाखों दिलों की धड़कन हुआ करती थी, आज उनकी त्वचा का पूरा रंग काला पड़ गया है, बहुत ही ज़्यादा मोटी हो गई हैं, सर के सारे बाल झड़ गए हैं, मतलब सारी सुंदरता कुरूपता में बदल गई है। नरगिस की बेटी नम्रता दत्त बताती हैं कि इस घटना के बाद से नरगिस का मोराल डाउन होने लगा था। उन्हें यह महसूस होने लगा था कि अब उनका ये हश्र हो गया है तो अब वो ज़्यादा दिनों तक बचने वाली नहीं है। खैर, नरगिस वापस भारत आई। बहुत खुश थी वो, बहुत एक्साइटेड थी वो, क्योंकि उनके बेटे संजय दत्त bollywood में अपना डेब्यू करने वाले थे। संजय दत्त उन दिनों रॉकी की शूटिंग पूरी कर चुके थे, शूटिंग के बाद का काम हो रहा था। सुनील दत्त ने नरगिस के कहने पर रॉकी की रिलीज डेट 25-26 दिन घटा दी थी। जो रॉकी 27-28 मई को रिलीज होने वाली थी, अब वो 8 मई को रिलीज होने वाली थी। क्योंकि वक्त बीतने के साथ ही नरगिस की ये फीलिंग बढ़ती जा रही थी कि वो कभी भी मर सकती हैं, वो कभी भी मर सकती हैं, कहीं वो रॉकी की रिलीज होने से पहले ही न मर जाएं। और आखिरकार यही हुआ। 1 मई सन 1981 को नरगिस की तबीयत एक बार फिर से ख़राब हुई। नरगिस को ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल ले जाया गया। वहाँ पर नरगिस को एडमिट किया गया। पता चला कि नरगिस को यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बहुत छोटी सी बीमारी होती है, होती रहती है, ठीक भी होती रहती है, मगर चूंकि नरगिस की इम्यूनिटी इतनी लो थी और उनका मोराल इतना डाउन था कि ये छोटी सी बीमारी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन उनके लिए जानलेवा बीमारी साबित हो गई। 2 मई सन 1981 को नरगिस एक बार फिर से कोमा में चली गई और इस बार कोमा में जाने के बाद लौट कर नहीं आई। 3 मई सन 1981 को नरगिस इस दुनिया से रुखसत हो गई। नरगिस का निधन हो गया।